नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel BCS basic physics में। आज के इस वीडियो में हम कक्षा 11 का टॉपिक लेकर चल रहे हैं। चौथे चैप्टर के Numerical क्वेश्चंस देख रहे हैं। उसमें हम फर्स्ट और आज थर्ड एग्जाम्पल देखेंगे। सदिश नियमों पर आधारित है दोस्तों। देखिए जो थर्ड एग्जाम्पल, जो फर्स्ट एग्जाम्पल है, पहले ये देखेंगे कि किसी एक दिन वर्षा ऊर्ध्वाधर 35 मीटर प्रति सेकंड की चाल से ऊर्ध्वाधर नीचे की ओर हो रही है। कुछ देर बाद हवा 12 मीटर प्रति सेकंड की चाल से पूर्व से पश्चिम दिशा की ओर चलने लगती है। बस स्टॉप पर खड़े किसी लड़के को छाता किस दिशा में करना चाहिए? पहले इस क्वेश्चन को समझेंगे कि जो बारिश है वो ऊर्ध्वाधर नीचे की ओर हो रही है 35 मीटर प्रति सेकंड की चाल से। फिर जो वायु है, हवा है, वो 12 मीटर प्रति सेकंड की चाल से पूर्व से पश्चिम की ओर चलने लगती है। तब हमारे को जो बारिश है उसका परिणामी वेग है वो ज्ञात करना है और उसी परिणामी वेग की दिशा में हमारे को छाता करना पड़ेगा। अभी आप लोगों को समझा देते हैं। देखिए यहाँ पर देखेंगे आप, जैसे ये हमारे पास में है डायरेक्शन को दिखाने के लिए, ये है उत्तरी दिशा, ये है दक्षिणी, ये है पूर्व दिशा और ये हमारे पास में है पश्चिम दिशा। ये मैंने दिशाओं को यहाँ पर इंगित किया है दोस्तों। अब यहाँ पर समझेंगे कि जो बारिश है उसकी वेलोसिटी में वी आर कह दूं। वी आर का मतलब है रेन का जो वेग है वो हमारे को क्वेश्चन में दे रखा है 35 मीटर प्रति सेकंड, जो कि ऊर्ध्वाधर नीचे की ओर है। अब हवा चल रही है इस दिशा में, मैं एयर का जो वेग है हवा का वी ए वो है पूर्व से पश्चिम की ओर। देखिए पूर्व से पश्चिम की ओर हवा चल रही है इस दिशा में। एयर का जो वेग है वो है दोस्तों 12 मीटर प्रति सेकंड। तो इन दोनों का जो वेग है वो एक दूसरे के लंबवत है। अब जो बारिश है वो इन दोनों के इधर इस तरीके से गिरेगी। हवा ये वाली जो बारिश है इसको ये इधर मोड़ देगी थोड़ी सी, और जैसे हम ये एंगल कंसीडर कर लेंगे थीटा एंगल, ऊर्ध्वाधर से ये थीटा कोण है इस तरीके से घूम जाती है, दक्षिण पश्चिम की ओर हो जाती है। तो यहाँ पर जो खड़ा व्यक्ति है वो जो छाते का प्रयोग करता है उसको जो छाता है वो इस डायरेक्शन में करना पड़ेगा।
क्योंकि इधर से बारिश इस तरीके से आ रही है तो उसको छाता इस दिशा में करना पड़ेगा दोस्तों। तो ये जो छाता है वो एक्चुअल में इधर इस तरीके से होता है, इस तरीके से। तो वो यदि ये कोण थीटा है तो ये वाला जो एंगल है वो जो छाता है वो इस तरीके से होता है, इस दिशा में होता है। तो हम ये कह देंगे कि ऊर्ध्वाधर से थीटा कोण पर या उत्तर दिशा से इधर की ओर ये थोड़ा सा झुका लेता है, उत्तर दिशा की ओर झुका लेता है। अब हमारे को कितना झुकाएगा वो हमारे को ज्ञात करना है। और देखिए दोस्तों, यहाँ पर सर्वप्रथम तो हम ज्ञात करेंगे कि जो एंगल है वो थीटा एंगल है वो कित, पहले तो परिणामी जो बारिश है वो किधर झुकाना पड़ेगा वो आप लोगों को बताता हूं मैं। देखिए यहाँ पर दो सदिश है, दोनों परपेंडिकुलर है और तो इनका जो परिणामी है वो वी आर का स्क्वायर प्लस वी ए का स्क्वायर के रूट के बराबर आ जाएगा, क्योंकि यहाँ पर प्लस में two V A V R cos ninety आ जाएगा, कोस नाइन्टी की वैल्यू जीरो हो जाएगी, केवल इतना ही बचेगा। यहाँ पर वी आर की जो वैल्यू है वो है थर्टी फाइव का स्क्वायर प्लस में यहाँ पर ये है बारह का स्क्वायर, थर्टी फाइव को यहाँ से पच्चीस और तीन गुणा चार बारह सौ पच्चीस प्लस एक सौ चौवालीस आ गया दोस्तों। और यहाँ से जब इसको आप ऐड करेंगे तो ये तेरह आ गया और यहाँ से चौवालीस पाँच, सॉरी यहाँ पर छः और नौ ये आ गया तेरह सौ उनहत्तर आ गया दोस्तों। और तो ये हमारे पास में परिणामी वेग आ गया है बारिश का। अब तो ये ऊर्ध्वाधर से इधर नीचे की ओर झुकाना पड़ेगा। तो देखिए दोस्तों, टेन थीटा बराबर होता है हमारे पास में लंब बट्टे में आधार। तो यहाँ पर ये तो हो जाएगा लंब और ये हो जाएगा आधार। लंब की जो वैल्यू है वो वी ए के बराबर, आधार की जो वैल्यू है वो है वी आर के बराबर। तो यहाँ से थीटा बराबर मैं इसको लिख दूं टेन इनवर्स, लंब यहाँ पर है वी ए और आधार यहाँ पर है वी आर. वी ए की जो वैल्यू है दोस्तों वो है हमारे पास में बारह और वी आर की जो वैल्यू है वो है हमारे पास में थर्टी फाइव। और जब आप इसको कैलकुलेट करोगे तो यहाँ पर हमारे पास में टेन इनवर्स की जो वैल्यू है वो हम फाइंड आउट कर लेंगे। तो देखिए इसमें यहाँ पर 105 में यहाँ से मैं एक जीरो लगा दूं, पॉइंट लगाकर एक जीरो पुट कर दें हम तो तीन बार में 105 चला जाएगा, फिर 15 सेंस रह जाएगा, 15 के अंदर ये चार बार में 140 चला जाएगा, 10 सेंस रह जाएगा, 70 तीन बार में आएगा, 30 सेंस रह जाएगा और 280 ये सात बार में चला जाएगा। ये हमारे पास में टेन इनवर्स की वैल्यू आएगी और यही दोस्तों आंसर है।
आपको इसका उत्तर क्या लिखना है, इसका जो वैल्यू है यदि आपको क्वेश्चन में दी हुई हो तो इसकी वैल्यू हम पुट कर देंगे, अन्यथा फिलहाल हमारे पास में टेन की टेबल देखने के अलावा कोई उपाय नहीं है। इस तरीके से हम इस टेन इनवर्स की वैल्यू नहीं बता सकते, यहीं तक आप लोगों को सॉल्व करना है। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो थीटा एंगल है वो है उत्तर दिशा से पूर्व की ओर, इतना एंगल झुकाना है, छाते को उत्तर दिशा से पूर्व की ओर थीटा कोण पर झुकाना है, उत्तर से पूर्व की ओर इतने एंगल थीटा कोण पर उसको झुका देना है दोस्तों। ये हमारे पास में इसका सॉल्यूशन है। तो ऊर्ध्वाधर जो डायरेक्शन है उससे हमारे को इतना कोण पर उसको झुकाना पड़ेगा। फिर जो अगला क्वेश्चन है वो देखिए दोस्तों, यहाँ पर क्या है कि एक मोटर बोट उत्तर दिशा की ओर 25 किलोमीटर प्रति घंटे के वेग से गतिमान है। इस क्षेत्र में जलधारा का वेग 10 किलोमीटर प्रति घंटा है। जलधारा की दिशा दक्षिण से पूर्व की ओर 60 डिग्री पर है। मोटर का परिणामी वेग निकालिए। पहले तो आपको फिर से मैं उत्तर दक्षिण दिशा का ज्ञान करवाता हूं। यहाँ पर ये है उत्तर दिशा, ये है हमारे पास में दक्षिण दिशा और ये है पूर्व दिशा और ये हमारे पास में है पश्चिम। यहां पर आप देखेंगे कि जो बोट है वो उत्तर दिशा के अंदर जा रही है। बोट वी बी से मैं उसकी चाल को लिख दूं और वी बी की जो वैल्यू है दोस्तों वो हमारे को दे रखी है 25 किलोमीटर प्रति घंटा। अब यहां से हमारे को क्वेश्चन के अंदर दे रखा है कि ये जो वी बी है वो है उत्तर दिशा में और इस क्षेत्र में जलधारा का वेग 10 किलोमीटर प्रति सेकंड प्रति घंटा है। जलधारा की दिशा दक्षिण से पूर्व की ओर, ये दक्षिण है और उससे पूर्व की ओर 60 डिग्री के एंगल पर है। यहां से 60 डिग्री के कोण पर वाटर का वेग है वी डब्ल्यू से मैं इसको पुट कर दूं और वो हमारे को दे रखा है 10 किलोमीटर प्रति घंटा दे रखा है। देखिए इन दोनों का परिणामी ही जो बोट की चाल है उसको निर्धारित करेगा। बोट की जो चाल है वो यहां से इस दिशा में मैं कंसीडर कर लेता हूं। परिणामी चाल v है जो कि बोट की जो चाल है उत्तर दिशा में जो चाल है उससे हम थीटा एंगल पर कंसीडर कर लेते हैं। पहले तो हम इन दोनों का परिणामी निकालते हैं VB और VW का v, फिर हम इस थीटा की भी वैल्यू ज्ञात करेंगे। हमारे को परिणामी वेग पूछा है, पहले हम परिणामी वेग की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे, फिर इसमें थीटा की वैल्यू भी यहाँ पर फाइंड आउट कर लेंगे। यदि इसको थीटा की बजाय अल्फा लिखें ज्यादा बेटर तरीके से हमारे को समझ में आएगा। यहाँ पर जो थीटा की वैल्यू है वो तो है 120 डिग्री। थीटा की वैल्यू कितनी है दोस्तों, 120 डिग्री। यहाँ पर जो फॉर्मूला है परिणामी का वो ये वाला फॉर्मूला मैं यहाँ पर यूज में ले रहा हूँ, आर बराबर P square plus Q square plus Two P Q cos theta का रूट। यहाँ पर देखेंगे दोस्तों आप P के स्थान पर तो है वी बी, तो वी बी का स्क्वायर प्लस क्यू के स्थान पर है वी डब्ल्यू, तो वी डब्ल्यू का स्क्वायर, ये वाटर का वेग है, ये बोट का वेग है, प्लस में दो गुणा V B into V W into cos theta. अब हम हम इन सब की वैल्यू पुट कर देंगे यहाँ पर, तो आर बराबर हमारे पास में क्या आएगा, वी बी की जो वैल्यू है वो दोस्तों बोलिए देखकर, वी बी की वैल्यू है 25, तो 25 का स्क्वायर हो जाएगा, फिर प्लस में वी डब्ल्यू की वैल्यू है 10, तो 10 का स्क्वायर हो जाएगा, फिर प्लस में 2 गुणा में 25 गुणा में 10 और कोस 120 डिग्री है, कोस 120 की वैल्यू होती है माइनस एक बट्टा दो, तो यहां से इसको कैलकुलेट करेंगे आप लोग, 25 का स्क्वायर 625 प्लस में यहाँ से आ गया हमारे पास में ये 100, और यहाँ से आप देखेंगे दोस्तों 25 गुणा 10 तो ये हो गया 250, और इसकी वैल्यू होती है माइनस एक बट्टा दो, तो मैंने माइनस यहाँ पुट कर दिया, ये एक बट्टा दो यहाँ पुट कर दिया, दो से दो कैंसिल हो गया, तो इसमें से ये सौ माइनस के 250 घटा देंगे 725 में से, तो यहाँ से जब इसको घटाएंगे तो कितना आ जाएगा 100, तो ये कम हो गया 100, इसमें से 525, 525 में से 50 और निकाल दीजिए, तो ये आ गया हमारे पास में 475 आ गया दोस्तों, 475। यदि ये चार सौ चौरासी होते तो ये 22 का अंडरूट हो जाता। इसको मैं लगभग 22 का अंडरूट पुट कर दूं तो 22 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से बोट चलेगी, और वो भी उत्तर दिशा से अल्फा कोण पर, उत्तर दिशा से अल्फा कोण पर 22 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से बोट की गति करेगी। अब देखिए दोस्तों, यदि आप यहाँ पर अल्फा की वैल्यू फाइंड आउट करना चाहें तो वो वैल्यू भी यहाँ पर हम फाइंड आउट कर सकते हैं। हमारे पास में अल्फा बराबर होता है tan inverse Q sine theta upon P plus Q cos theta, ये वैल्यू होती है। तो अल्फा बराबर यहां से आप देखेंगे टेन इनवर्स क्यू के स्थान पर है V W sine theta upon V B plus V W cos theta, ये आ गया। अल्फा बराबर आप देखेंगे दोस्तों यहां से इन सब की वैल्यू मैं यहां पर पुट कर रहा हूं, वी डब्ल्यू की वैल्यू है 10, साइन हमारे पास में थीटा की वैल्यू है 120, यहां पर वी बी की जो वैल्यू है वो है 25 प्लस 10 साइन कॉस 120।
देखिए इसको जब कैलकुलेट करेंगे तो हमारे पास में क्या निकल कर आएगा, टेन इनवर्स की टर्म्स में ही आएगा दोस्तों। तो इसका जो सॉल्यूशन है वो देखिए यहाँ पर दोस्तों, ये पढ़ाई है साइन 120 को हम लिख सकते हैं कोस 30 डिग्री, और कोस 30 डिग्री की वैल्यू होती है अंडर तीन बट्टा दो, तो अंडर तीन बट्टा दो इसकी वैल्यू होगी। और यहाँ पर ये हमारे पास में आ गया 25, साइन 120 की वैल्यू होती है माइनस एक बट्टा दो, माइनस का साइन यहाँ आ जाएगा, दो का इसमें भाग लगाएंगे तो पाँच आ जाएगा, तो 25 माइनस पाँच आएगा, 25 माइनस पाँच, पच्चीस में से पाँच निकालेंगे 20, 20 का इसमें भाग लगाएंगे तो दोस्तों हमारे पास में कितना आ जाएगा देखेंगे आप, टेन इनवर्स बीस रह गया, बीस से एक जीरो कट जाएगा, ये दो भी नीचे चला जाएगा, अंडर तीन बट्टे में चार। चाहे तो आप यहाँ तक रहने दीजिए या आप इसको अंडर तीन की जो वैल्यू है वो one point seven two seven three two रखकर चार का भाग लगाकर जो वैल्यू है वहाँ तक पुट करके छोड़ देंगे। टेन इनवर्स की टर्म्स में ही हम उसकी वैल्यू को छोड़ देंगे क्योंकि उसमें एग्जैक्ट तीस डिग्री साठ डिग्री इनकी कोई वैल्यू होती नहीं है, यदि होती तो हम सीधा ही पुट कर देते दोस्तों। तो टेन इनवर्स की फॉर्म में ही इसका आंसर आएगा। हम बता देंगे कि अल्फा कोण पर नाव है वो गति करेगी और वो उत्तर दिशा से अल्फा कोण पर होगी और उसकी वैल्यू इतनी होगी। तो इस वीडियो में आपने देखे कि सदिशों के नियम पर आधारित त्रिभुज सदिश नियम का जो परिणामी है उसके नियम पर आधारित examples, पहला एग्जाम्पल और थर्ड एग्जाम्पल।